मद्धे परदेश के रसायन जीले के सुल्तानपूर में एक पुलिस परिवार की दबंगई का मामला सामने आया है यहाँ पर पिछले कई दिनों से पुलिस परिवार द्वारब बुजर्ग दंबत्ती को परेशान किया जा रहा है दरसल रासायन के सुल्टारपुर में निवासी राम सवरूप ठाकुर ASI मद्धेपरदेश पूलिस के घर के बाजु में रमेश चुहान का घर लगा हुए है यहाँ पर पूलिस एसाई राम सवरूप के घर का गंदा पानी सोयम के घर से ना निकाल कर बाजू से लगे रमेश चुहान के घर से खुदाई कर पाइपलाइन डाल कर पानी बाहर निकाला जा रहा है इतना ही नहीं घर में रह रहे बुजर्ग दमपत्ती को पुलिस परकार द्वारा दमकाया भी जाता है जबकि दोनों परिवारों के मकान की जगा रिजिस्ट्री वाली नहीं बलकी पट्टे वाली जगा है इस मामले को लेकर पिडित परिवार कहीं दिनों से स्थान्य परशासन से लेकर जीला कलेक्टर और कहीं जिमेदार अदिकारियों को शिकायत कर चुका है इसके बावजूद भी कोई जिम्मेदार अधिकारी पिडित परिवार की सुनवाई नहीं कर रहा वहीं पिडित बुजुर्ग रमेश चोहान का कहना है कि सुल्तानपूर पुलिस मुझे जबरन घर से उठा कर ले गई और पुलिस परिवार के स्वयम के लिखे हुए राजी नामा पर साइन करवा दिया इतना ही नहीं दबंग पुलिस परिवार का स्पोर्ट पूरे अधिकारी कर रहे हैं और हमारी कोई सुनवाई नहीं हो पा रही साथ ही पिडित परिवार का कहना है कि हमें लगातार धंकाया जा रहा है कि अगर कोई शिकायत की तो ठीक नहीं होगा अब सवाल यह उटता है कि देश भक्ती जनसेवा का नारा देने वाली मध्य परदेश पुलिस के एक पुलिस का वाले का यह कैसा चेहरा है जब रक्षक ही भक्षक बन जाएं तो ऐसे में आमजंता का क्या हाल होगा इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि पिरित परिवार ने बताया कि ऐसा इराम संरूठ ठाकुर भपाल के पिपलानी थाने में पदस्त हैं अब देखना होगा कि इस पिरित परिवार की सुनवाई कौन जीमेदार करता है ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए